हेलो दोस्तों, मैं हूँ Akshata Kagal. Cook food with Akshata में आप सभी का स्वागत है। आजकल के हर बच्चों को pizza बहुत पसंद आता है। क्यों ना हम उनकी सेहत का ख्याल रखते हुए घर पर ही no maida, no yeast rava pizza बनाएं। तो फिर चलिए rava pizza Recipe देख लीजिए। rava pizza बनाने के लिए हमने यहाँ तीन कप गेहूं का रवा लिया है, थ्री फोर्थ कप दही, तीन टेबलस्पून बेकिंग पाउडर, आधा टीस्पून बेकिंग सोडा, तीन टेबलस्पून चावल का आटा और तीन टेबलस्पून चीनी का पाउडर और तीन टेबलस्पून नमक। ये हो गई pizza की बेस बनाने की सामग्रियाँ। अब हमें टॉपिंग्स के लिए चाहिए चार प्याज, दो शिमला मिर्च, तीन टमाटर, आधी कटोरी पकाए हुए स्वीट कॉर्न, दो टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, आधी कटोरी लहसुन, आधी कटोरी तेल, दो tablespoon tomato ketchup, home made pizza sauce और चीज़। इन दोनों की रेसिपीज़ अगर आप देखना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इनका लिंक दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। आखिर में हमें चाहिए दो टेबलस्पून घी। pizza डो बनाने के लिए एक सूखी मिक्सर जार लीजिए, फिर उसमें तीन कप गेहूं का रवा डाल दीजिए। फिर उसमें तीन टेबलस्पून बेकिंग पाउडर, तीन टेबलस्पून चावल का आटा, आधा टीस्पून बेकिंग सोडा और तीन टेबलस्पून नमक डालकर इसे मिक्सर में बारीक पाउडर होने तक पीसकर एक बर्तन में निकाल लीजिए। उसमें चीनी का पाउडर डालकर मिक्स कर ले और थोड़ा-थोड़ा करके दही डालकर आटे को गूंद लें। हमें यहाँ दही का इस्तेमाल ज़्यादा नहीं करना चाहिए। जब रवा एकजुट होकर सॉफ्ट हो जाए तब उसमें थोड़ा-थोड़ा पानी छिड़क कर सॉफ्ट डो बना लीजिएगा। इस तरह से डो बनने के बाद इस डो को 10 मिनट तक गूंद कर गीले टॉवेल में आधे घंटे के लिए ढककर रख दीजिए। टॉपिंग्स बनाने के लिए गैस पर एक कढ़ाई चढ़ाकर उसमें थोड़ा तेल डाल दीजिए। तेल गरम होते ही लहसुन का पेस्ट डाल दीजिए और उसे अच्छी तरह से भून लीजिए।
जब लहसुन अच्छी तरह भून जाए तो उसमें प्याज डाल दीजिए। प्याज को थोड़ा भून लीजिए। हमें यहाँ सारे वेजिटेबल्स को आधा कच्चा रखकर ही पकाना है। pizza टॉपिंग्स में कच्चे वेजिटेबल्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हमारे घर में बच्चे टॉपिंग्स में कच्चे वेजिटेबल्स पसंद नहीं करते, इसलिए मैं इसे इस तरह से बना रही हूँ। अगर मेरे बनाए हुए ये वीडियो आपको पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड सर्कल में ज़रूर शेयर भी कीजिए। और जिसने अभी तक मेरे वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया, याद से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, ताकि हमें नए वीडियोस बनाने के लिए मोटिवेशन मिलता रहे। अब इसमें डालिए टमाटर और उसे भी थोड़ी देर पकाकर उसके बाद डाल दीजिए कैप्सिकम। कैप्सिकम को भी आधा पकाने के बाद उसमें दो टेबलस्पून टोमेटो केचप डाल दीजिए और दो टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर डाल दीजिए। थोड़ा नमक डालिए, आपका टॉपिंग्स रेडी हो गया। अब ढके हुए डो को निकालकर इस तरह से गोल गोल फेड़ा बना लीजिए। इसे थोड़ा व्हीट फ्लोर लगाते हुए हमें बेल लेना है। इस बेस को पतला मत बेलिए, थोड़ा जाड़ा ही रहने दीजिए। जब ये बेल कर हो जाए तो वीडियो में दिखाए हुए तरीके से एक फोर्क लेकर इस तरह ऊपर मार्क लगा दीजिए। फिर गैस के ऊपर एक तवा रखकर उसमें घी डाल दीजिए। जब तवा गर्म हो जाए तो फोर्क से मार्क किए हुए हिस्से को पहले नीचे की तरफ रखकर दो मिनट के लिए ढककर सेक लीजिए। फिर बेस को पलटाकर उसके ऊपर घी लगा लीजिए। pizza सॉस को और थोड़ा टोमेटो सॉस को डालकर स्प्रेड कर लीजिए। फिर उसके ऊपर वेजिटेबल्स टॉपिंग्स को स्प्रेड कर लीजिए। मैं इसके ऊपर थोड़ी पकाई हुई स्वीट कॉर्न डाल रही हूँ। आप चाहे तो इसमें पनीर, मशरूम्स, चिकन जो आपको पसंद है वो आप डाल सकते हैं। इसके ऊपर चीज़ को ग्रेट करके इस तरह से डाल दीजिए। फिर उसके ऊपर ओरेगानो, मिक्स्ड हर्ब्स जो आपके पास अवेलेबल है उसे थोड़ा स्प्रिंकल कर दीजिएगा। तीन चार मिनट के लिए ढककर पकाइएगा। देखिए, no maida, no yeast, no oven, तवे पर rava pizza घर में ही बनकर तैयार हो चुका है। इसे एक बार घर में ज़रूर बना के देखिएगा। आशा करती हूँ आपको पसंद आएगी। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।